हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का study I S N P C S channel के अंदर। और आज हम जो वीडियो लेके आए हैं, काफ़ी सारे सवाल आ रहे थे कि जो रिज़ल्ट आएगा वो आ, मतलब एट जैसे कि सिक्स परसेंट आता है हमेशा से, जो नेट का जो रिज़ल्ट है, ठीक है, वो आता है सिक्स परसेंट, है ना। तो ऑलवेज यही देखते आ रहे हैं हम लोग। और इसमें क्या है कि आपका कैटेगरी वाइज भी होता है। तो आज इसी के ऊपर डिस्कशन करेंगे, सिक्स परसेंट आएगा, फोर परसेंट आएगा या फिर आपका ट्वेल्व परसेंट आएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिमांड में है और काफ़ी सारे कन्फ्यूज़न भी हैं और कुछ र्यूमर्स भी हैं इसके ऊपर। हालांकि देखा जा रहा है कि जो अभी nta का जो एग्ज़ाम है वो जो खेल की तरह बना हुआ है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं। और इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट जानकारी ये रहेगी कि आपको यहाँ पे कंफ्यूजन जो है वो क्लियर करने की कोशिश करूँगी मैं, क्योंकि काफ़ी समय से मैं सोच रही थी कि इसके ऊपर वीडियो बनाया जाए या ना बनाया जाए, बट मुझे लगता है कि इसके ऊपर एक वीडियो बनाना ही चाहिए, तो उसी को लेकर के आए हैं। कन्फ्यूज़न आपका क्लियर हो जाएगा, लेकिन वीडियो पूरा देखिएगा, है ना। आप लोग ये सोच लेते हैं कि जानकारी सही नहीं है, लेकिन ये पूरे पै-, पेपर पैटर्न को देखते हुए और अभी जो चल रहा है ना उस सारी चीज़ों को देखते हुए मैंने बनाया है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं, देख लेते हैं, ठीक है। अभी सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ जो हमेशा से जो नेट का जो चलता आ रहा है उसमें ये होता है कि सिक्स परसेंट आपका एवरी ईयर होता था, ठीक है। और नेट के जो एग्ज़ाम होता है वो एवरी ईयर आपका टू टाइम कंडक्ट कराते थे, ठीक है। लेकिन अभी तो मतलब ऐसा हो रहा है कुछ समय से कि लग ही नहीं रहा है हमें कि हम नेट के पेपर दे रहे हैं, क्योंकि पैटर्न बिल्कुल चेंज हो चुका है, ठीक है। तो ये ले चलती हूँ मैं आपको एक पुराने नोटिस के ऊपर। अब ये दिखाना इसलिए ज़रूरी है कि इसी में कुछ चीज़ें हैं। देखिए इसमें जो पोस्टपोनमेंट की न्यूज़ आई थी वो ये आई थी, ठीक है। इसके अंदर आपका पोस्टपोन आया था, ठीक है। एग्ज़ाम को क्या करा इन्होंने, जून two thousand twenty one and December twenty twenty वाला जो एग्ज़ाम था उसको क्या कर दिया, ट्वेंटी ट्वेंटी और ट्वेंटी वन को मर्ज कर दिया था, ठीक है। अब इसमें सबसे मेन मुद्दा ये रहेगा मेरे वीडियो का कि आपको इसमें बेनिफिट हो रहा है या नहीं हो रहा है। स्टूडेंट के हैंड से मैं बना रही हूँ, स्टूडेंट को क्या बेनिफिट हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो चलिए देख लेते हैं। ये आपका जो आया था नोटिस आया था, ये आया था आपका, ठीक है, टेंथ एट को। तो अगर हम लेके चलें अगस्त का ये नोटिस है, है ना, तो अगस्त में ये नोटिस आ गया था। उसके बाद में हम देख लेते हैं, देखिए फिर इसके अंदर एक चीज़ और है वो दिखा देती हूँ मैं आपको, वेट अ सेकेंड। ये देखिए, हाँ ये वाला नोटिस ज़रूर ध्यान से देखिएगा। देखिए इसके अंदर है, ठीक है। ये देखिए लास्ट में आप इसको लास्ट में मैं पढ़ाना चाहूँगी आपको। देखिए इसमें पूरा लिखा हुआ है J R F of both U G C NET December two twenty twenty and June twenty twenty one cycle, ठीक है, merged methodology for the subject. अब देखिए नीचे वाला इंपॉर्टेंट है, इसे देख लीजिएगा।
Subject wise cum category wise, ठीक है, allocation of JRF shall remain unchanged, ठीक है। यानी जो मेथडोलॉजी की बात हो रही है, जो मेथड ये यूज़ करते आ रहे हैं, ठीक है, 6% वाला, ओके, तो इस मेथडोलॉजी को और कैटेगरी वाइज भी होता है फ्रेंड्स, आपका कैटेगरी वाइज भी लेके चलते हैं और सब्जेक्ट वाइज भी, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चेंज नहीं हो रही हैं, ठीक है। I hope आप लोग समझ रहे होंगे मैंने क्या दिखाया आपको। एवरी ईयर अब सब लोग क्या कह रहे हैं कि 12% होगा, कोई कह रहा है 6% होगा। चलिए हम इसे लेमैन तरीके से समझ लेते हैं, यानी कि बिल्कुल आम भाषा में समझ लेते हैं। अगर मान लेते हैं कि नेट एग्जाम के अंदर 100 कैंडिडेट्स ही बैठे हैं, ठीक है, हम मान लेते हैं। अब देखिए टोटल जो फॉर्म बताए गए उसमें ये क्लियर नहीं किया गया है, उस नोटिस में जब नोटिस आया था तो उसमें ये नहीं बताया गया था कि 2020 दिसंबर साइकिल के कितने स्टूडेंट हैं, और ना ही ये क्लियर करा गया था कि 2021 जून के कितने कैंडिडेट ने फॉर्म भरा है। तो ये तो आपको ट्रांसपेरेंट क्लियर करा ही नहीं है nta ने, ठीक है। और वैसे भी nta ने खेल सा बनाया हुआ है, क्योंकि हमारे जो एग्ज़ाम है वो मतलब कंडक्ट हो रहे हैं, कभी नहीं हो रहे हैं, कभी कैंसिल हो रहे हैं, कभी कुछ हो रहा है, अभी पेपर लीक भी हो गया है, तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं। पहली बात, जो रिज़ल्ट आएगा, ठीक है, रिज़ल्ट में मान लीजिए कि 100 जो कैंडिडेट हैं वो यहाँ पे कैंडिडेट्स आपके एग्ज़ाम के अंदर आ रहे हैं, और उन कैंडिडेट में हमें 6% सीधा सीधा मालूम है कि क्या होगा, सिलेक्ट होगा। ये एवरी ईयर यही पॉसिबिलिटी रही है, है ना। तो अब मान के चलें कि अगर दिसंबर में ऐसा हुआ था तो कितने स्टूडेंट हुए, 6, और सपोज़ उसके बाद में जो, अ, इधर जून के लिए, जून twenty twenty, अ, 2021 के लिए जिन्होंने फिल करा है वो मान लेते हैं हम 200 स्टूडेंट हैं, या चलिए मान लेते हैं कि यहाँ पे आपके ज़्यादा हो जाते हैं स्टूडेंट, 500 स्टूडेंट हो जाते हैं सपोज, ठीक है। पहले वाले में 100 थे तो हमने 6 ले लिया, और यहाँ पे अगर हम इसका भी 6% ले लेते हैं तो फ्रेंड्स ये 30 स्टूडेंट्स हो जाते हैं, और 30, ठीक है। तो टोटल जो आपके जो सिलेक्ट स्टूडेंट आएँगे, ये मैं फ्री ऑफ कैटेगरी वाइज बता रही हूँ, टोटल बता रही हूँ ओनली सीधा सीधा। तो एक सिंपल अगर तरीके से हम समझना चाहें तो हो क्या रहा है, सॉरी, यहाँ पे आपका टोटल 36 स्टूडेंट क्या हो रहा है, सिलेक्ट हो रहा है, ठीक है, मान के चलिएगा। अब इसे प्रेजेंट कैसे कर रहे हैं, देखिए कंफ्यूज करने के लिए आपको मैंने 100 स्टूडेंट दिसंबर वाले साइकिल के लिए 2020 के, ओके, और इधर 500 स्टूडेंट मैंने किसके लिए थे, जून 2021 के लिए थे। किसके लिए थे, जून 2021 के लिए थे। टोटल कितने हो गए फ्रेंड्स, ये ध्यान रखिएगा, 600 स्टूडेंट हो गए। कितने हो गए, सॉरी 600 स्टूडेंट हो गए। अगर इसका फिर मैं 6% ले लूँ, ठीक है, इसका 6% ले लूँ तो आपका कितना होता है, ठीक है, सॉरी, ये हो जाएगा आपका थर्टी सिक्स, ठीक है। तो अभी जब हम लोग वहाँ पे कैलकुलेट कर रहे थे तब वहाँ भी यही आया था, वहाँ पे भी हम लोगों ने यही देखा था कि थर्टी और सिक्स स्टूडेंट इस तरह से आ रहा था, ठीक है। हंड्रेड का लिया था हमने तो सिक्स आया था और फाइव हंड्रेड का हमने लिया था तो कितना आया था आपका, थर्टी आया था। अगर इसे भी मैं मर्ज कर दूं तो कितना आ रहा है, थर्टी सिक्स आ रहा है, ठीक है। ये बात तो हो गई सिक्स परसेंट और ट्वेल्व परसेंट वाली जो कन्फ्यूज़न क्रिएट हो रहा था। अब आप टोटल में से अगर ले रहे हैं, टोटल स्टूडेंट ने फॉर्म फिल करा तो आपका सिलेक्शन कितना होगा, अगर टोटल स्टूडेंट five hundred plus hundred तो कितना हो जाएगा, सिक्स हंड्रेड। अगर टोटल हम रिजल्ट देखेंगे जब तो वो तो सिक्स परसेंट ही हुआ ना, ठीक है। और अगर अलग-अलग देखेंगे तो इसे क्या कहेंगे कि nta ने बोल दिया, बच्चे खुश हो गए, ट्वेल्व परसेंट सिलेक्शन होने वाला है। अब आप एक बात समझो, ठीक है, nta बहुत समय से माइंड गेम खेल रहा है हमारे साथ में, ये तो हमें मानना ही पड़ेगा अब, ठीक है। आप ये मान के चलो जो बच्चे दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी की प्रिपरेशन कर रहे थे, एक तो उनका कितना सारा टाइम जो है वो लॉस्ट हो चुका है, ठीक है, और बहुत कंफ्यूजन में एग्जाम हुई है, हमें तो लग ही नहीं रहा था कि एग्जाम होने भी वाला है, क्योंकि इतनी बार इतनी बार nta ने उसे कैंसिल कर दिया, तो वो ऐसा लग रहा था कोई खेल हो रहा है, एग्जाम नहीं हो रहा है। सेकंड बात, जब दिसंबर वाले जो स्टूडेंट थे, ठीक है, दिसंबर वाले जो स्टूडेंट थे उन्होंने लास्ट ईयर एग्जाम दिया, उसके बाद दिसंबर का वेट किया, तो वो पहले से पढ़ रहे थे, ठीक है। अब यहाँ पे एग्ज़ाम आपका कंडक्ट हो गया, ठीक है, मर्ज भी हो गया। अब मर्ज हुआ तो वो हुआ जून वाले में, ठीक है। अब बात को समझिएगा, ठीक, ट्वेंटी ट्वेंटी वन के जून के जो बच्चे थे, ठीक है, उनको, उन्होंने जब फॉर्म फिल करा तो उनका उतना लॉस नहीं हुआ है, जबकि दिसंबर वाले जो ट्वेंटी ट्वेंटी के जो स्टूडेंट थे उनको देखिए, अगर वो एग्ज़ाम पहले ही टाइम से कंडक्ट हो जाता, जनवरी के समय में आया था, ठीक है, जो फॉर्म आया था बच्चों, वो हमारा फॉर्म आया था, कब आया था, वो आया था जनवरी में ट्वेंटी ट्वेंटी वन में, ठीक है, कि मार्च तक हो जाएंगे, ओके, मार्च अप्रैल का आया था, तो बट वो हुआ नहीं, ठीक है, कराया ही नहीं गया, हो सकता था बट नहीं कराया गया, ठीक है, और फिर उसके बाद में उसको इसके संग में मर्ज कर दिया गया, ठीक, ये मर्ज कर दिया गया। अब जब मर्ज किया तो देखिए हुआ क्या, जो दिसंबर वाला एग्जाम था उसकी वजह से हमारा क्या हुआ, जून साइकिल का भी मर्ज हुआ। अब जो दिसंबर वाले बच्चे एक बार सेलेक्ट हो सकते थे, एक उनके पास चांस था, अनदर चांस उनके पास में ठीक है तो देखिए जैसे मान के चलिए कि 2020 वाले जो दिसंबर के जो स्टूडेंट थे उनका लॉस इसमें ज़्यादा है क्योंकि वो एक अटैम्प्ट दे चुके होते, ठीक है, एक उनके पास में ऑलरेडी चांस होता सिलेक्ट होने का, ठीक है। उसके बाद में जो नेक्स्ट वाला जो आपका नेक्स्ट वाला जो एग्ज़ाम था 2021 का, उसमें जो बच्चों ने कैंडिडेट्स ने क्या करा, फॉर्म फिल करा है, तो उन उन स्टूडेंट का इतना लॉस नहीं हो रहा है जितना 2020 वालों का हो रहा है, क्योंकि ये एग्ज़ाम आपका 2020 माना 2021 वालों का भी अब लॉस है, अब उनका भी लॉस है, बिकॉज़ उनका भी आगे अब एग्ज़ाम ऐसे ही मर्ज हो जाएगा, यही कह के कि टाइम नहीं है, बिकॉज़ अभी हिंदी का पेपर लीक हुआ है फ्रेंड्स। एक तो हो क्या रहा है हमें तो यही समझ नहीं आ रहा है, कभी एग्ज़ाम कैंसिल हो जाती है, कभी डेट पोस्टपोन हो रही है, कभी पेपर लीक हो रहा है, मतलब सब कुछ हो रहा है इस बार। तो मतलब ऐसा लग रहा है कि जो नहीं भी पॉसिबल था वो भी इस बार हो रहा है। कुल मिलाकर के ये है कि स्टूडेंट को कोई बेनिफिट नहीं है, ये मर्ज होने से कोई बेनिफिट नहीं है, बल्कि लॉस हुआ है, बहुत लॉस हुआ है। अभी जो वैकेंसी निकली थी, अगर आप मान के चले 2020 वाला एग्ज़ाम पहले से हो चुका होता तो आप क्वालिफाई होते और आप उसके लिए एलिजिबल हो पाते, ठीक है। सबसे बड़ी बात, आप जॉब के लिए एलिजिबल हो पाते। लेकिन अभी क्या है, इधर जो मर्जिंग चल रहा है, फिर पेपर लीक चल रहा है, इतनी सारी प्रॉब्लम। इवन अभी जो हिंदी वाला जो ट्वेंटी सेवन दिसंबर को जो हुआ था एग्ज़ाम, उसके अंदर ये तक प्रॉब्लम आई है कि क्वेश्चंस में प्रॉब्लम थी। इवन वहाँ पे जो पैसेज आया था आरसी का, उसमें इंग्लिश में पूरा दिया नहीं था, जबकि हिंदी के अंदर वो पूरा दिया हुआ था। मतलब क्या है, मतलब एक एग्ज़ाम कंडक्ट हो रहा है वो भी इतने समय के बाद हो रहा है, आप मतलब सेवनटीन मंथ्स वेस्ट कर चुके हो स्टूडेंट का, उसके बाद भी ये सारी चीज़ें होके आ रही हैं, पेपर लीक हो रहा है। और अभी एक और कन्फ्यूज़न आपका दूर कर देती हूँ कि यहाँ पे जो भी बेनिफिट है ना, वो कोई भी स्टूडेंट को नहीं मिलने वाला है। क्या नहीं होने वाला है, किसी भी स्टूडेंट को कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, कोई फ़ायदा नहीं है, ट्वेल्व परसेंट कुछ नहीं होता, क्योंकि जो भी स्टूडेंट है, चाहे वो जून वाला हो चाहे वो दिसंबर वाले हों ट्वेंटी ट्वेंटी के, ठीक है, सभी को एक ही अपॉर्चुनिटी मिलेगी फ्रेंड्स, एक ही बार उनका सिलेक्शन आएगा। जबकि अगर ये टू टाइम कंडक्ट हो गया होता तो आप लोगों को टाइमली जॉब के लिए अप्लाई करने में या phd के लिए अप्लाई करने में पॉसिबिलिटी मिलती, यानी दो चांस आपको जो मिलते, अब वो आपको एक ही चांस मिल रहे हैं, तो इस तरीके से कोई बेनिफिट नहीं है। इवन जो एज वाला जो फैक्टर है वो भी यहाँ एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा और बिल्कुल बिल्कुल इसका लॉस जो है वो स्टूडेंट को ही होगा। और एग्ज़ाम के पैटर्न चेंज करके टफ करा गया है पेपर को। इवन यहाँ तक देखा गया है कि कुछ क्वेश्चंस इस तरीके के भी थे जो कि मतलब बहुत ज़्यादा कंसेप्ट के साथ कंसेप्ट के साथ में और बहुत एनालिटिकल क्वेश्चन है, यानी आपकी टाइम तो मतलब आपको किसी भी तरीके से पूरा नहीं पढ़ने वाला था। इतना एनालिटिकल पेपर पहले नहीं आए हैं, इसलिए स्टूडेंट बिल्कुल रेडी नहीं थे। बट हाँ एक चांस है कि अब आप उसके लिए प्रिपेयर हो सकते हैं, ठीक है। तो अभी तो ये मान के चलिए कि जो रिज़ल्ट है वो चाहे सिक्स परसेंट आ रहा है, लेकिन उसका कोई बेनिफिट हम लोगों को, स्टूडेंट्स को नहीं मिलने वाला है। nta को बहुत बेनिफिट होने वाला है क्योंकि उनको एग्ज़ाम कम कंडक्ट कराना पड़ा, इवन स्टूडेंट भी कम सेलेक्ट होके आएंगे क्योंकि पेपर उन्होंने इसी पैटर्न से रखा है। काफ़ी एनालिटिकल पेपर था। I hope ये कन्फ्यूज़न तो आपका क्लियर हो गया होगा कि 12% नहीं होने वाला है, 6% ही होगा, क्योंकि आप टोटल का ही तो देखोगे ना, और फिर चांस भी तो आपको एक ही मिला है, ठीक है। अभी ये भी कुछ डाउट में है क्योंकि हिंदी का पेपर लीक हुआ है, तो जब तक हिंदी का पेपर कंडक्ट नहीं कराया जाएगा तब तक आंसर की नहीं आएंगे, ठीक है। एक कन्फ्यूज़न और क्लियर कर देती हूँ इस वीडियो में, आंसर की तभी आएंगे जब सारे पेपर हो जाएंगे, एक एक करके नहीं आएगा, ठीक है। ये बिल्कुल श्योर श्योर मान के चलिएगा। तो हम ये मान के चल रहे हैं, फिर भी, फिर भी हम ये मान के चल रहे हैं कि जनवरी में ये पॉसिबल कर लें। अगर ये फेबररी तक प्रोसेस जाता है तो ये मान के चलिएगा नेक्स्ट वाले पेपर 2022 के, 2022 के पेपर जून एंड दिसंबर के भी मर्ज होंगे और फिर स्टूडेंट के संग, संग वही धोखा होने वाला है जो इस बार हुआ है। कोई बेनिफिट हमको नहीं मिलेगा, फिर एक ही चांस रहेगा 2022 में भी यही सब होगा। इसलिए पहले से अभी से मेहनत में लग जाइए, कोई फ़ायदा नहीं है। पेपर बहुत एनालिटिकल होने वाले हैं, इससे ज़्यादा टफ ही देखने को मिलेगा। एक साल में एक बार पेपर बना रहे हैं, उन्हें भी पता है हम इतनी, इतना सारा पढ़ रहे हैं, लेकिन इन्हें ये नहीं बताया है कि हम कंफ्यूज कितना हो रहे हैं, स्टूडेंट कितना प्रॉब्लम में है, बार बार लीक होना, पेपर पोस्टपोन होना, कैंसिल होना। अब मैं नहीं समझती हूँ, nta इतनी बड़ी संस्था है तो उसे जिम्मेदारी लेनी चाहिए और I think बच्चों को कोई बेनिफिट तो देना ही चाहिए उनको। तो ठीक है, मैंने चाहा था कि आप लोगों का कन्फ्यूज़न क्लियर करा जाए, तो आंसर की तब तक नहीं आएगी फ्रेंड जब तक कि हिंदी का पेपर दोबारा से ना हो जाए। तो होप करते हैं nta से कि कुछ तो अच्छा करें वो, जल्दी आंसर की और जल्दी पेपर लीक हुआ है उसका जल्दी से जल्दी उसको एग्ज़ाम दोबारा कराना चाहिए। जिस सेंटर का हुआ I think उसका कराना चाहिए क्योंकि स्टूडेंट बहुत सफ़र करते हैं। ठीक है, तो आज की वीडियो में इतना ही। अगर फिर भी कोई कन्फ्यूज़न होता है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। कुछ बच्चों ने कमेंट किया था, पूछा था, तो मैंने सोचा इसके ऊपर डाउट क्लियर कर देते हैं। स्टूडेंट वही सिलेक्ट होने वाले हैं 6% टोटल का, ठीक है। बट आप, आप तो एक ही सीट लोगे ना, लेकिन यहाँ पे जो दो ऑप्शन आपके पास थे एग्ज़ाम देने के वो जा चुके हैं। तो कुल मिलाकर के स्टूडेंट का पक्का पक्का लॉस हुआ है, स्टूडेंट का कोई बेनिफिट यहाँ nta ने नहीं सोचा है, ठीक है। बाकी आगे देखते हैं नोटिफिकेशन में क्या आता है। अभी तक तो कोई नोटिफिकेशन ऐसा नहीं आया है जिससे कि हम कुछ कह सकें। पुराने नोटिफिकेशन थे जो मैंने दिखाए थे आपको, जिसमें मर्जिंग की बात करी गई थी। I hope you guys all doing well and all the best for your upcoming examination. और बने रहिए हमारे वीडियो में, सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल नोटिफिकेशन को दबा लेना, जिससे आपको सबसे पहले हमारे जो, जो भी वीडियो बनते हैं अपडेट होती है सबसे पहले मिल सके। Okay friends, Take care to the next video.